राधे राधे एवरीवन, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ahoi ashtami व्रत में रात को तारों को अर्घ कैसे दिया जाता है। तो देखिए, ahoi ashtami का जो व्रत होता है इसमें तारों को अर्घ देकर तारों का पूजन करके ही व्रत खोला जाता है। तो देखिए, ahoi ashtami व्रत के दिन पूरा दिन व्रत करके रात को जब तारे निकलेंगे तो हम अपने घर की छत पर, आंगन में या किसी पार्क में जहां पर हमें साक्षात तारे दिखाई दें उस जगह पर चले जाएंगे। साथ में हमें एक जल का लोटा भी लेके जाना है, तो एक लोटा जल हम ले लेंगे। और जो भी हमने दिन में कहानी सुनी थी ना, कहानी जिस भी अनाज को हाथ में लेके आपने कहानी सुनी थी वो हमने एक पल्लू में बांध के रख लिया था। किसी ने पल्लू में बांध के रखा है, किसी ने किसी बर्तन में रख लिया होगा। तो ये अनाज के जो दाने हैं ना, ये भी हमें जरूर लेने हैं। तो जिस भी दाने को हाथ में लेके, जिन अनाज को हाथ में लेके आपने कहानी सुनी है वो अनाज आप ले लीजिएगा और वो अनाज के दाने हमें इस जल के अंदर ही डाल लेने हैं। इसके साथ ही हम थोड़ा मीठा भी डालेंगे भोग के रूप में। तो ये चीज़ें हम इस जल के लोटे में डाल लेंगे। उसके बाद चांदी की अंगूठी पहन के चांदी से स्पर्श कराते हुए हम तारों को सींचेंगे और तारों को सींचते समय, अर्घ देते समय हमें कुछ लाइनें बोलनी होती है, एक दोहा बोलना होता है, वो अब मैं आपको बोल के बता देती हूँ। तो देखिए, जब आप तारों को अर्घ देंगे तो हमें बोलना है, हरे बांस की छाबड़ी, गले मोतियन का हार, तारों को अर्घ देऊं, जिए मेरे बच्चे भाई भरतार, आक तले मेरा सासरा, ढाक तले नंद सार, पीहर सासरा ऐसा बढ़े जैसा कीड़ी के सोनाल। यानी जैसे कीड़ी का वंश बढ़ता रहता है उसी तरह से मेरा वंश बढ़ता रहे, मेरे पीहर और ससुराल में सबका वंश इसी तरह से बढ़ता रहे। ये लाइनें हमें बोलनी है। मैं आपको एक बार फिर से बोल के बता देती हूँ। तारों को अर्घ देते समय हमें बोलना है, हरे बांस की छाबड़ी, गले मोतियन का हार, तारों को अर्घ देऊं, जिए मेरे बच्चे भाई भरतार, आक तले मेरा सासरा, ढाक तले नंद सार, पीहर सासरा ऐसा बढ़े जैसा कीड़ी के सा नाल। इस तरह से हमें ये लाइनें बोलनी है। अर्घ देने के बाद फिर हम हाथ जोड़ेंगे और जिस जगह पर भी खड़े होकर आपने अर्घ दिया है उसी जगह पर खड़े होकर हम परिक्रमा करेंगे। परिक्रमा करने के बाद हाथ जोड़कर अहोई माता से अपने बच्चों की लंबी उम्र के लिए प्रार्थना करेंगे। इस तरह से ahoi ashtami की पूजा पूर्ण हो जाएगी। आपको ये पूजा विधि कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। जय ahoi ashtami माता। राधे राधे।